वेल्कम फ्रेंड्स स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल संदीब धायल एजुकुशन में आज के इस वीडियो में हम हर्याना भूगोल के कुछ इंपोर्टेंट किश्चिन्स करेंगे यह जो है वो जोगरिफिस एलेटिड दूसरा वीडियो है अपको जो मेरा पहला वीडियो बहुत पउसंद आया था तो इसलिए मैंने इसका दूसरा भाग में त्यार किया है अगर आपने अभि तक पहला भाग नहीं देखा है तो आप जो है मेरे चैनल पर से देख सकते हैं आपको जब पहले बाग का लिंक इस वीडियो के description में मिल जाएगा और जो है मैं इस वीडियो के अंत में भी उसका लिंक आपको दे दूँगा तो friends अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया आपने तो उसे सब्सक्राइब कर लिजिए और सब्सक्राइब करने के बाद घंटी वाले आइकन पर जरूर क्लिए कीजिएगा तो इससे जो आज जैसे मैं वीडियो चे अपलोड करूँगा तो उसी टाइम आपको उसकी notification मिल जाएगी और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें और अपने फ्रेंट्स के साथ शेयर भी करें तो आईए स्टार्ट करते हैं जोगर्फिके questions सबसे पहले है कि हर्याना की जिलवाईव की क्या विशेष्ता है तो हर्याना की जिलवाईव की विशेष्ता है कि ग्रीशम काली जाए गर्मियों में जो है उंचा तापमन होता है और वाश्विकरन की अधिकता होती है तो यह हर्याना की जिलवाईव की मुख्य विशेष्ता है नेक्स्ट है कि कौन सा स्थान जो है मोरनी पहाडियों का सर्वत सिखर है तो मोरनी पहाडियों का सर्वत सिखर है क्रोह क्रोह जो है वो मोरनी पहाडियों का सर्वत सिखर है मोरनी पहाडियों यह पंचकुला में है नेक्स्ट है कि कौन सी नदी मारकंडा और टांगडी के जल को घगर में उडेल देती है तो सरस्वती जो नदी है वो मारकंडा और टांगडी के जल को घगर में उडेलती है अभी जो सरस्वती नदी जो है वो विलुप्त हो चुकी है उसकी खोज जो है फिर से दुबारा हर्याना सरकार ने स्टार्ट की है तो next है कि शेत्रफल के अनुसार हर्याना का कौन सा जिला सबसे बड़ा है तो भी जो है रिसेंट में चर्खेदादरी जो है वो भ्याणी से अलग होके 22 जिला बना है पहले जो वो भिवानी था पर तो अभी जो है वो सिर्षा शित्रफल के अनुसाथ सबसे बड़ा जिला है नेक्स्ट है कि हर्याना राज्ये में वन शित्र कितना है तो वन शित्रफल जो है वो 1560 वरक किलोमेंटर जो हर्याना में है नेक्स्ट है कि हर्याना राज्य का कितना परतिस्थ भाग पहाड़ी और चट्टानी है जिसको अरावली की अवसिष्ट पहाड़ीों के रूप में जाना जाता है टो ये है तन पॉइंट ही तरफ मीज़े वो है वो सिवालिक की पाड़िया और अरावलिक की पाड़िया युथ क्शकुला आ इक हाद है है तो हर्याणा में दो मुख्य रूप से पाधिया हैं। next है कि भाकड़ा डेम प्रोजेक्ट के जन मंदाता किसे का जाता है। चोधरी छोटो राम थे जिनने के किसानों के मस्या के नाम से विज़ाने जाता है। तो इन्हों ने जो भांकड़डा डेम प्रोजेक्ट को जो है वो बनवाने में मुख्य भूंगा निभाई थी अगला विश्चन की हरयाना किष्ची विश्व धहले किस जिले में है तो जिए अग्रीकल्चर निष्ट्टि है यह हिंसार जिले में है यह वह स convert किस हर्यान के किस भाग में निगतरुकत का ब्रतु मीडिया सब्सक्राइ नो में आप्षिय में हर्चनी पश्ट्मी भागर्ग जो है वह दुख्षिय निट पाया जाती हर्यानने दूरालोय, नो में दाएतन जो कि शिर्षा साइड में हो गया, सिर्षा हिसार भिवानी इस साइड में जो वो रेतिली मियटी जो है, इनके कुछ चित्र में पाए जाती है. Next है कि कौन से चित्र जल, अपरदन से गरस्त है? तो अम्बाला यमना नगर और पंशकुला, यहाँ पर जल के परदन से यह जिले मुख्यरूप से गरसते हैं नेक्स्ट है कि किस नदी के बारे में मतलब किन्वदती जो है वो मानिता है कि यह है भरिगुरुशी की पतनी है दिव्य पॉलिमा के नेतरों से निकली थी तो दोहन नदी जो है इसके बारे में यह मानिता है अगला क्यूशन की कौन सी नदी पंजाब के संग्रूर में घगर नदी में मिल जाती है तो सरस्वती नदी जो है यह है घगर नदी में पंजाब के संग्रूर में मिलती है हर्याना के पस्चिम में एषिटत अगला क्षिन कि हर्याना की कि स्वालिक प्रभुति श्रेन एक थे थे तो स्वालिक की जो पाढ़िया है वो पंचकुला तो यह जह है वो उत्तर पूरुवी भाग है हर्याना का तो शुवालिक के पाड़ियां जह वो उत्तर पूरुवी भाग में है नेक्स्ट है कि बालुका स्थूपो की परधानता किस मिट्टी की विशेषता है तो जो अतियंत हलकी मृद्ध होती है वो बालू का स्तोप को परतानता की विशेशता है नेक्ष्ट की कौन सा हर्याना का सरवाधिक विस्तरित प्राकर्तिक विभाग है तो मैदानी भाग जो हो हर्याना में सबसे ज़्यादा है नेक्स्ट की कौन सी नदी ताजेवाला के उत्तर में कलेसर के समीप हर्याना के यमनानगर जीले में हर्याना के सीमा में प्रियूश करती है तो यम्ना नदी जो है वो यम्ना नगर के क्लेसर में जो है वहाँ पर हर्याना में परियूस करती है और वहाँ पर ताजे वाला हिंद भी बना हुआ है ताजे वाला कुंड नेक्स्ट है कि हर्याना में सर्दियों में उस्त तापमान कितना रहता है तो सर्दियों में जो हो एवरेज टेंपरेचर है वो 12 डिग्री सेसियस रहता है नेक्स्ट है कि हर्याना में कौन से पर्मुख जीले हैं परमुक जील जो है, कोटला है, कोटला जील ये मेवात में है, फिर है दमदमा जील, दमदमा और खलील पुर जील, ये जो है वो आपके इसमी गुडगाव जीले में है, नेक्स्ट की हर्याना की जलवाईू, उपोशन कटिबंदिये, शुष्क महादुपिया है, इसका मुख कि कौन सी नदी मृद्धा शुष्क भूमी किर्शी के लिए उत्तम समझे जाती है तो हल्की मृद्धा जो है वो किर्शी भूमी के लिए उत्तम समझे जाती है नेक्स्ट की किस नदी का उद्गम स्तल हिमाचल पर्देश के सिर मोर जिले में है तो सर्शमत्य नदी जो है वो हिमाचल के सिर मोर जिले से निकलती है अगला कुछन की हर्याना के मद्यवर्ती भाग में कैसी मिटी पाई जाती है तो हर्याना का जो सेंटर भाग है वहाँ पर दो मेट मिटी पाई जाती है नेक्स्ट की मद्यम मिर्दा को कितने भागों में बांटा गया है तो जो मेडियम में जो मिर्दा है उसको तीन भागों में बांटा गया है नेक्स्ट है कि हर्याना में राजजस्थान से आने वाले गरम शुषक हवाओं द्वारा जो ताल बन जाता है जिसमें वर्षा के पानी से जो एस्थाई चिछली जीले बन जाती है उन्हें क्या का जाता है नेक्स्ट है कि किस प्रकार के मिट्टी को हर्याना में रोसली भी का जाता है तो जो बलूई दो मिट्टी होती है इसको रोसली मिट्टी भी कहते है नेक्स्ट है कि बालुका स्तुपो के परधानता किस मिट्टी के विशेशता है तो ये जो अत्यान धर की मिर्दा होती है वो बालुका स्थुपों के प्रदानता वाले मिर्टी होती है नेक्स्ट है कि हर्याना के मध्यवर्ती भाग में कौन सी मिर्दा पाई जाती है तो दोमट मिर्दा जो है वो मध्यवर्ती भागों में पाई जाती है नेक्स्ट की मेवाद जिले के नूह के निकट मेवाद की पहाड़ियों में से कौन सी नदी निकलती है तो इन दोरी नदी जो है वो मेवाद की पहाड़ियों से निकलती है नेक्स्ट की सिर्षा, हिसार, महंदरगट और भिवानी जिलों में किस शेत्र का विस्तार सबसे अधिक है तो जो रेतिले शेत्र है वो जो है इन जिलों में सबसे जादा है नेक्स्ट की हर्याना राज्य का कौन सा भाग रेतिला है तो जो पस्चमी भाग है, वो रेतिला भाग है निएक्ट है हर्याना के अधिकांस भागों में किस प्रकार के जलवाईू पाजाती है तो ज्यादतर जो हические हर्याना में उपोशन स्टेपी जलवाईू यूज़ है वो पाजाती है अगला कुछन है कि कौन सी नदी मूलाना के समीप मारकंडा नदी में मिलती है तो टांगडी नदी जो है यह मूलाना के समीप मारकंडा नदी में मिल जाती है नेक्स्ट है कि टांगडी किस नदी की पर मुख सहाइक नदी है तो मारकंडा नदी की टागड़ी मुख्या सहयक नदी है अगला कुछन ने कि हरियाना की दक्षिन पूरों में कौन सा परदेश थित है तो दक्षिन पूरों में जो है वो दिल्ली जो की भारत की राजदानी भी है और केंदरसाषित परदेश है ये 예स थित है नेक्स्ट है कि अरावली की श्रेणिया हर्याना की किस भाग में स्थित है तो दक्षिनी भाग जो है वहाँ पर अरावली की पहडिया है अगर लक्षिनी की हर्याना का कितना शेत्र वायू उपरदन से प्रभावित है तो लगबग जो वो 20 लाग हेक्टरे जो से तरह वो वायू अपरदन से प्रभावित है नेक्स्ट है कि डक्टर ब्लादिमीर कोपेन के अनुसार हर्याना में मुख्य रूप से कितने परकार की जलवायू पाई जाती है तो यह है दो परकार की अगला क्टर नेक्स्ट है कि नेवराना सुरेठी वे चुचक वास आदी शेतर किस नदी से सिंचित किया जाती है नेक्स्ट है कि हर्याना की जलवायू किस परकार की है तो हर्याना की जलवायू उपोशन कटिबंदिय सुस्क महादुवी पियस जलवायू है नेक्स्ट है कि केथल के फरल गाव में किस मेले का आयोजन होता है तो फलुगु का मेला जो ही है केथल के फरल गाव में लगता है यह परशिद मेला है नेक्स्ट है कि भगत के विसूरदास का जनम सीही गाव में हुआ था तो सीही गाओं हरियाना के किस जिले में स्थित है तो सीही गाओं ज़ए यहे है फिरदाबाद जिले में है और यहाँ पर वो सूर्दास का जनम हुआ था सूर्दास जो है वो अकबर के समकालें थे नेक्स्ट है कि जलोड पंको का निर्माण कौन से शित्तर में हुआ है तो गृपाद मेदान के दक्षिनी भाग में जो है वो जलोड़ पंकों का निर्मान हुआ है और यह जो है वो पंचकुला और यह उनानेकर साइड में जो है यह है नेक्ष्ट की हर्याना के किस जिले के निकेट मोरणी पहाड़ियां स्थित है तो मोरणी पहाड़िया जो यह पंचकुला वे स्थित है अगला क्यूशन की गृपाद मेदान का धाल किस तरह है तो उत्तर पुर्व से दक्षिन पस्चिम की तरफ जो गृपाद मेदान का धाल नेक्स्ट की लवनता और अक्षारियता से ग्रिष्ट मिर्दाओं को स्थानिय बासा में क्या कहा जाता है तो यह रेह एवं कलर जहां वह नहीं कहा जाता है अगला किष्टन है कि हर्याना के उत्री भागों में पर्वत्य शित्रों में कितनी वर्षा होती है तो 200 सेंटीमेटर वर्षा जो है वो उन्हें साइड में होती है F ե৥ि, कों सां पढ़िश हरियाना के उत्तर में इस्तित हैं? तो ह्रियाना के उत्तर में जो है कि वह हिमाजल पढ़िश है और पश्चिम में पंजाब है और ëप्रिर दक्षिन में जो है वह राजस्तान है तो friends, उमीद करता हम कि आपको ये वीडियो पसंद आए होगा अगर वीडियो पसंद आए तो इसे like करें और अपने friends के साथ भी share करें और अगर अभी तक आपने channel subscribe नहीं किया है तो इसे subscribe कर लिजिए और subscribe करने के बाद घंटी वाले icon पर जरूर कलिक कीजिए तो इससे जैसे मैं वीडियो अपलोड करूँगा तो उनकी notification आपको उसी time पर मिल जाएगी तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ धन्यवाद